फाइनली realme ने अपना एक और नया स्मार्टफोन realme का 12x 5G को लॉन्च कर दिया। वही दूसरी तरफ samsung का popular smartphone Samsung Galaxy M34 5G। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में 2500 रुपीज का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ गैलेक्सी के M34 5G को पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में सिक्स जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ realme के 12x 5G को तेरह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में सिक्स जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। स्मार्टफोन का अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। एक तरफ गैलेक्सी के M34 5G में samsung का एक्सिनोस 1280 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ realme के 12x 5G में मीडियाटेक का डायमेंसिटी 6100 प्लस का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। अगर परफॉर्मेंस वाइज बात करी जाए तो इन दोनों स्मार्टफोन में से आप लोगों को गैलेक्सी के M34 5G में बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। वही इन दोनों स्मार्टफोन के अगर अंततः स्कोर की बात करी जाए तो एक तरफ गैलेक्सी के M34 5G का जो अंततः स्कोर निकल के आता है फोर लैक्स सेवेंटी सेवन थाउजेंड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ realme के 12x 5G का जो अंततः स्कोर निकल के आता है फोर लैक्स ट्वेल्व थाउजेंड निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के जीएफएफ स्कोर यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में थर्टी मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ गैलेक्सी के M34 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ realme के 12x 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो टू थाउजेंड एट हंड्रेड निकल के आता है, जो कि गेमिंग वाइज बेटर हो जाता है गैलेक्सी का M34 5G। दोनों स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए तो डिस्प्ले की क्वालिटी तो काफी ज्यादा बेटर गैलेक्सी के M34 5G में देखने को मिल जाती है। 6.5 इंच के सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, पर डिस्प्ले में पंच होल देखने को नहीं मिलता। वही दूसरी दूसरी तरफ realme के 12x 5G में 6.72 इंच की बिग साइज की full H D plus punch hole वाली आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इन दोनों स्मार्टफोन के डिस्प्ले की अगर ब्राइटनेस लेवल की बात करी जाए तो एक तरफ realme के 12x 5G में 800 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है, वही दूसरी तरफ गैलेक्सी के M34 5G में 1000 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। दोनों स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए, जिस तरह गैलेक्सी के M34 5G gaming performance के मामले में बेटर हो जाता है, डिस्प्ले की क्वालिटी के मामले में बेटर हो जाता है, उसी तरह ये स्मार्टफोन कैमरे के मामले में भी काफी ज्यादा बेटर हो जाता है। बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, जिसका अपर्चर f1.8 aperture देखने को मिल जाता है। बाकी के दो कैमरे 8 प्लस टू मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। और कैमरे में OIS, का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ realme के 12x 5G के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है जिसका अपर्चर f1.8 अपर्चर देखने को मिल जाता है। बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ, पर कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। सेल्फी कैमरे की अगर बात करी जाए तो उसमें भी क्लियर विनर निकल के आता है। गैलेक्सी का M34 5G 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है जिसका अपर्चर f2.2 अपर्चर देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ realme के 12x 5G में सिर्फ 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है जिसका अपर्चर f2.0 अपर्चर देखने को मिल जाता है। वही एक तरफ गैलेक्सी के M34 5G में डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जबकि realme के 12x 5G में डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। बैटरी सेगमेंट का अगर बात करी जाए तो बैटरी के मामले में भी दोनों स्मार्टफोन के पास एडवांटेज देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ गैलेक्सी के M34 5G में 6000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, 25 वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ realme के 12x 5G में सिर्फ 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, 25 वाट के सुपर वोक चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए दोनों स्मार्टफोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। अगर आप लोग भी अपने लिए एक परफेक्ट ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूँ कि आप लोग 2500 रुपीज ज्यादा खर्च करके गैलेक्सी के M34 5G को ही बाई करें।